वाले हैं trailing zero in a factorial number में। तो ये हमारे पास एक प्रॉब्लम है, हमें काउंट करना है कि टोटल नंबर ऑफ जीरो कितने होंगे किसी भी फैक्टोरियल में ट्रेलिंग जीरो। ट्रेलिंग जीरो का मतलब होता है, लेट्स से एक नंबर है one two zero five zero zero, तो यहाँ पे ट्रेलिंग जीरो ये लास्ट के दो जीरो हैं, हमें इनको काउंट करना है, यानी कि एंड में कितने जीरोज हैं, इस जीरो को काउंट नहीं करना है। सो अगर हमें ये नंबर दिया होता तब तो बहुत आसान था, हम क्या करते, ये हमें नंबर दिया है, इसमें हम क्या करते, इसको डिवाइड करते टेन से और गेट रिमाइंडर निकाल लेते, तो क्या होता, गेट रिमाइंडर में जीरो आता तो हम काउंट कर लेते, एक जीरो आ गया, फिर से निकालते फिर से जीरो आता, हम काउंट बढ़ा देते दो हो गया, फिर से निकालते तो इस बार फाइव आता, यानी कि हमारा जीरो खत्म हो गया, तो हम यहाँ पे रुक जाते, तो हमें दो आसानी से मिल जाता। लेकिन यहाँ पे प्रॉब्लम ये है कि हमें यहाँ पे ये नहीं दिया हुआ है, हमें यहाँ पे वैल्यू दी हुई है लेट्स से टेन फैक्टोरियल, यानी हमें टेन नंबर दिया है, इसका फैक्टोरियल फाइंड करना है, फिर उसमें number of zero find out करने हैं। तो चलिए कैसे करेंगे, एक तो तरीका ये है कि हम इसका क्या करें, फैक्टोरियल निकालें, यानी कि one into two into three into four into five into six into seven into eight into nine into ten, और जब इसका मल्टीपल आएगा तो वो कुछ वैल्यू आएगी, उस वैल्यू में हम क्या करेंगे, वो नंबर मिल जाएगा, फिर हम डिवाइड बाई टेन करके गेट रिमाइंडर टेन करके उसका रिमाइंडर निकाल निकाल के और जीरो को काउंट कर लेंगे पीछे से। But it will, this will take time complexity of order of n. क्यों? क्योंकि हमें इन सबका मल्टीप्लाई करना है, फिर हमें उसमें से नंबर फाइंड करना है। तो किसी भी नंबर का फैक्टोरियल निकालने के लिए हमें क्या करना होता है, उसकी जो टाइम कॉम्प्लेक्सिटी होती है वो ऑर्डर ऑफ एन होती है। बट हम चाहते हैं कि हमारी ऑर्डर ऑफ एन ना होके हमारी complexity order of log n हो जाए, यानी कि हम इस इसको और अच्छे से सॉल्व करना है। तो देखिए अब हमें क्या करना है, इसका मतलब यह है कि हमें फैक्टोरियल तो नहीं निकालना है, बिना फैक्टोरियल निकाले हमें नंबर ऑफ जीरो काउंट करने हैं। कैसे काउंट करेंगे, देखिए अगर मैं इसका प्रोग्राम आपको दिखाऊं तो प्रोग्राम बहुत ही इजी है। आप देख सकते हैं कि यहाँ पे दो या तीन लाइन में यहाँ पे हमारे पास ये नंबर है, तो यहाँ पे सिर्फ तीन लाइन का कोड है और यहाँ पे हमें पूरा का पूरा प्रोग्राम समझ में आ जाएगा। लेकिन प्रोग्राम से पहले हमें लॉजिक को समझना होगा कि लॉजिक क्या है, कैसे वर्क कर रहा है। तो देखिए जो भी टफ प्रॉब्लम्स होते हैं उनके जो सॉल्यूशंस होते हैं वो देखेंगे आप दो या तीन लाइन, दस लाइन, पंद्रह लाइन में खत्म हो जाते हैं, लेकिन उनका जो कॉन्सेप्ट होता है उसको समझना बहुत ही ज़रूरी है। तो यहाँ पे हमें जीरो को फाइंड आउट करना है। ये प्लेसमेंट में आपसे अक्सर पूछा जाता है इस तरह के क्वेश्चंस, और आप ये सॉल्यूशन जब उन्हें बताते हैं ऑर्डर ऑफ, मतलब पहले फैक्टोरियल निकालेंगे फिर जीरो काउंट करेंगे, तो कई जगह पे ये एक्सेप्ट भी हो जाता है, लेकिन कई जगह पे ये बोला जाता है इसको और ऑप्टिमाइज करिए, यहाँ पे तो टाइम कॉम्प्लेक्सिटी ज़्यादा आ रही है, हमें इसको कैलकुलेट किए बिना या फिर फैक्टोरियल निकाले बिना काउंट करके बताइए। तो कैसे आप फाइंड करेंगे, तो पहले तो इसका लॉजिक समझते हैं। लॉजिक क्या है कि देखिए ये जीरो कब आएगा, जीरो आएगा जब लास्ट में किसी भी संख्या में पाँच का मल्टीप्लाई होगा, किसी भी पाँच में टू का मल्टीप्लाई होगा तो हमें दस मिलेगा, पाँच में चार का मल्टीप्लाई होगा तो बीस मिलेगा, यानी कि हमें लास्ट में जीरो मिलेगा। फिर उस संख्या का मल्टीप्लाई किसी में भी होगा, उस नंबर का मल्टीप्लाई किसी में भी होगा, तो ये जीरो वाला लास्ट में जब मल्टीप्लाई होता है तो लास्ट का जीरो हमेशा रहता है, तो जीरो कहीं नहीं जाने वाला। यानी कि हमें यही फाइंड आउट करना है यहाँ पे कि हमारे पास नंबर ऑफ फाइव कितने हैं। टू को काउंट नहीं करना, क्यों नहीं करना? क्योंकि देखिए यहाँ पे ये मल्टीप्लाई होता है तो इसमें ऑड और इवन नंबर आते हैं, तो हर एक इवन में टू छुपा होता है, इसमें टू है, इसमें टू और मल्टीप्लाई बाई टू, यहाँ पे भी टू है और फाइव यहाँ पे सिर्फ एक आया। तो अगर आप यहाँ तक देखें, यहाँ तक देखें तो इसमें टू एक दो तीन बार आ चुका है, लेकिन फाइव सिर्फ एक बार आया। तो जब फाइव का मल्टीप्लाई टू में होगा तो यहाँ पे जीरो आ जाएगा, लेकिन इन टू में किसी का भी मल्टीप्लाई हो जीरो नहीं आएगा। तो हमें सिर्फ फाइव फाइंड करना है, टू तो हमें मिल ही जाएंगे, जितने टू चाहिए उतने मिल जाएंगे। तो अगर हम नंबर ऑफ फाइव को काउंट कर लें, अगर हम नंबर ऑफ फाइव को काउंट कर लें तो हमें नंबर ऑफ जीरो भी मिल जाएंगे, ठीक है। तो हमें फाइव कितनी बार आया उसको काउंट करना है। तो फाइव आया कितनी बार है, तो देखिए यहाँ पे जैसे मैंने दस तक लिखा है तो यहाँ पे देखिए फाइव यहाँ नहीं आएगा, यहाँ नहीं आएगा, यहाँ नहीं आएगा, यहाँ नहीं आएगा, यहाँ पे फाइव आएगा, फिर अगेन यहाँ नहीं आएगा, यहाँ नहीं आएगा, यहाँ नहीं आएगा, यहाँ नहीं आएगा, यहाँ पे फाइव आएगा। यहाँ पे आपको टेन दिख रहा है बट इसको आप ऐसे लिख सकते हैं फाइव इंटू टू, तो यहाँ पे भी फाइव आया, तो एक जीरो इसकी इस फाइव की वजह से आएगा, एक जीरो इस फाइव की वजह से आएगा। अगला फाइव कब आएगा? अगला फाइव आएगा फिफ्टीन पे, फिर उसके बाद अगला कब आएगा? ट्वेंटी पे। यानी कि अब हमें ये पता चल गया कि फाइव कब आ रहा है, फाइव आ रहा है हर पांच नंबर के बाद। यानी कि अगर हम बात करें बीस में, बीस तक के नंबर में कितने फाइव आएंगे, तो हम इसको फाइव से डिवाइड कर देंगे तो चार आएंगे। क्यों? पहला फाइव, दूसरा फाइव, तीसरा फाइव, चौथा फाइव। अगर हम बात करें पचास की तो इसको भी पाँच से डिवाइड कर देंगे तो दस फाइव आएंगे। कैसे? चलो इसको देख लेते हैं, दस फाइव कैसे आएंगे। अगर हम बात करें पचास की, पचास factorial की, तो इसमें दस फाइव कैसे आएंगे? देखिए one into two into dot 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 कर दे रहा हूँ, यहाँ पे five into dot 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 into ten dot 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 into fifteen into dot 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 twenty, और अब मैं इंटू नहीं लिख रहा हूँ, लिखते जा रहा हूँ, twenty five, thirty, thirty five, forty, forty five and fifty. यहीं पे फाइव फाइव आएंगे, है ना। अब ये फाइव आएंगे तो यहाँ पे अगर हम डिवाइड करें पचास divide by five equals to ten, that means हमें दस जीरो मिल जाएंगे। लेकिन ये अधूरा आंसर है, अभी भी ये अधूरा आंसर है। कैसे देखते हैं। यहाँ पे फाइव आया, ठीक है, ये तो फाइव है। यहाँ पे फाइव आया, इसको ब्रेक करके देखते जाते हैं, फाइव इंटू टू, यहाँ पे फाइव ही है, इसको ब्रेक करेंगे फाइव इंटू थ्री, इसको ब्रेक करेंगे फाइव इंटू फोर, इसको ब्रेक करेंगे फाइव इंटू फाइव, इसको ब्रेक करेंगे फाइव इंटू सिक्स, इसको ब्रेक करेंगे फाइव इंटू सेवन। हम इसमें से फाइव निकाल रहे हैं बस, इसको मल्टीप्लाई करेंगे फाइव इंटू एट, इसको मल्टीप्लाई करेंगे फाइव इंटू नाइन और इसको मल्टीप्लाई करेंगे फाइव इंटू टेन। तो टेन को हमने जैसे ब्रेक किया था ऐसे यहाँ पे ब्रेक कर देंगे five into five into two. तो देखिए अभी हम क्या कर रहे थे, हम इसको सिर्फ ये वाले नंबर गिन रहे थे। तो यहाँ पे फाइव है सही है, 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 लेकिन ये फाइव छूट रहा था, ये फाइव काउंट हो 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 रहा था। तो यहाँ पे एक ये फाइव छूट जा रहा था और दूसरा ये फाइव छूट जा रहा था। यानी कि जब भी ये पाँच पाँच के मल्टीपल में तो हम फाइव को काउंट कर लेंगे, लेकिन जब भी हमारा पच्चीस का मल्टीपल आएगा, पच्चीस के मल्टीपल में एक एक्स्ट्रा फाइव आएगा, क्योंकि पच्चीस फाइव इंटू फाइव और पच्चीस का उल्टा, पच्चीस का मल्टीपल पचास भी है तो पचास में पच्चीस इंटू टू होता है, तो इसमें भी एक पाँच एक्स्ट्रा आएगा। तो यानी कि हमें जो फाइंड करना है वो आएगा पचास, यहाँ पे हमारा जो रिजल्ट आएगा नंबर ऑफ फाइव जो आएंगे वो कैसे निकालेंगे हम, वो ऐसे निकालेंगे, जो नंबर है पचास डिवाइड बाई फाइव, ये तो आ गए नंबर ऑफ फाइव जो सिंगल सिंगल वाले हैं। अब जहां डबल हैं, डबल कब आएंगे पच्चीस पच्चीस में, तो पच्चीस वाले भी सारे निकालने हैं, यानी कि हर पच्चीस पचास पचहत्तर यहाँ पे आएंगे आपके दो दो फाइव। तो एक एक तो हम काउंट कर लिए, एक एक तो हम काउंट कर लिए, एक एक बचा उसको कैसे काउंट करेंगे, तो पचास बटे पच्चीस। अभी जो हम पाँच पाँच को काउंट कर रहे थे, अब पच्चीस पच्चीस वाले भी काउंट कर रहे हैं, तो अब टोटल कितने हो जाएंगे, दस प्लस टू ट्वेल्व, ये ट्वेल्व हमारे जीरो हो जाएंगे। बहुत आसान है, समझ में आ गया होगा। अब एक प्रॉब्लम और आती है, जैसे एक सौ पच्चीस आएगा तो एक सौ पच्चीस में क्या होगा, तीन पाँच होंगे, पाँच गुणे पाँच गुणे पाँच, यानी कि पच-, एक सौ पच्चीस के जितने भी मल्टीपल होंगे, यानी कि दो सौ पचास हो गया, उसमें ती-, अ, उसमें भी कितने पाँच होंगे, तीन पाँच होंगे। तो जब हम पाँच से डिवाइड कर रहे थे, इस पाँच से डिवाइड करेंगे तो ये, ये पहला पाँच तो इसमें गिना, अ, काउंट हो जाएगा, क्योंकि हम हर एक उसको पाँच पाँच काउंट कर रहे थे, यहाँ पे कोई प्रॉब्लम नहीं है। जब हम पच्चीस से डिवाइड करेंगे तो ये दूसरा वाला भी काउंट हो जाएगा, क्योंकि इसमें हम दूसरा वाला ही ले रहे हैं। अब ये तीसरा वाला फिर बचा, तो हमें यानी कि क्या करना पड़ेगा, लेट से एन कोई बड़ी नंबर है तो एन डिवाइड बाई फाइव करना है, plus n divide by twenty five करना है, plus n divide sorry n divide by अब देखिए वन ट्वेंटी फाइव करना है, वन ट्वेंटी फाइव करना है, प्लस एन डिवाइड बाई अब वन ट्वेंटी फाइव में टू फाइव का मल्टीप्लाई करिए, सिक्स ट्वेंटी फाइव करना है, प्लस एंड सो ऑन, ये चलता रहेगा। कब तक चलता रहेगा, हमें ये वैल्यू ऐसे नहीं है इनफाइनाइट तक नहीं ले जानी, ये वैल्यू जब तक करनी है जब तक एन से छोटी ना हो जाए। फॉर एग्जाम्पल एन की वैल्यू सात सौ है तो यहाँ तो करना है, इसके आगे बढ़ने की जरूरत नहीं है, या फिर आप करना भी चाहते हैं तो सात सौ डिवाइड बाई छः सौ पच्चीस गुणे पाँच जो रिजल्ट आएगा। आ, तो यहाँ पे हर बार पाँच पाँच का, देखिए यहाँ पे पाँच था, इसमें पाँच का मल्टीप्लाई किया पच्चीस, पाँच का मल्टीप्लाई एक सौ पच्चीस, पाँच का मल्टीप्लाई किया, फिर से पाँच का मल्टीप्लाई किया, तो आप देखेंगे ये टोटल वैल्यू जीरो आ जाती है। तो जैसे जीरो आ जाए वहीं पे रुक जाना है।
तो ये हमें फाइनल वैल्यू निकालनी है, ठीक है। अब इसको प्रोग्राम के थ्रू समझेंगे तो इसको कैसे निकालना है, तो इसके दो तरीके हैं। एक तो क्या करें हम पाँच, पच्चीस, एक सौ पच्चीस, छः सौ पच्चीस ये सारी चीज़ों का भाग दे दे के सारी वैल्यू अलग अलग निकाल लें, या फिर हम क्या करें एन बाई फाइव और अगली बार n by five into five, यानी कि हम क्या करें एन बाई एक्स का डिवाइड करें जब तक ये जीरो नहीं हो जाता, और हर बार एक्स को क्या करें, एक्स को एक्स इंटू फाइव करते जाएं। एक तरीका तो जो है एक्स इंटू फाइव करते जाएं, इसी का उल्टा अगर हम नीचे मल्टीप्लाई कर रहे हैं तो उसे ऊपर डिवाइड करते जाएं, तो इसको ऐसा भी कर सकते हैं n divide by five plus n divide by five, five into five होता था तो n divide by five divide by five करते जाएं। तो यही मैंने किया है जब तक ये जीरो नहीं हो जाता। तो अब प्रोग्राम को समझते हैं मैंने क्या किया यहाँ पे। देखिए यहाँ पे मैंने क्या किया, सबसे पहले तो हमने चेक किया जब तक ये जीरो ना हो जाए, ठीक है। तो मैं ये दूसरा वाला अप्रोच अपना रहा हूँ, तो मैं क्या कर रहा हूँ हर बार एन को एन डिवाइड बाई फाइव कर दे रहा हूँ, फिर उसके बाद जो रिजल्ट आ रहा है, रिजल्ट आ रहा है इसको मैं और अच्छे से लिख दे रहा हूँ ताकि आपको समझ में आ जाए। इसको इस तरीके से भी लिख सकते हैं हम, count equals to count plus sorry plus this value n, जो एन वैल्यू हमारी आई है, और एन को मैं यहाँ पे और अच्छे से लिख दूँ अगर, तो n equals to n divide by five ये लिखा हुआ था यहाँ पे। तो मैं क्या कर रहा हूँ एन को डिवाइड कर रहा हूँ, ठीक है। एक तरीका तो ये है जो मैं ये कर रहा हूँ, देखो यहाँ पे मैं क्या कर रहा हूँ, ये मैं कर रहा हूँ एन डिवाइड बाई फाइव। अब हमें अगली बार एन में पच्चीस का भाग देना है, तो हम पच्चीस का भाग ना देके हम क्या करेंगे पाँच पाँच का दो बार भाग देंगे, तो एन बाई फाइव और फिर पच्चीस पाँच का भाग दे देंगे। यहाँ पे पाँच का तीन बार भाग देना तो n by five n by five n by five. तो हम यहाँ पे क्या करेंगे लूप ही लगा देंगे और यहाँ पे डिवाइड करते जाएंगे। तो हर बार ये क्या हो रहा है एन का पाँच का भाग एक बार में चला गया, दूसरी बार जब आएगा तो वो पाँच का भाग दोबारा जाएगा, यानी कि पच्चीस का है। अगर तीसरी बार आया तो पाँच का भाग तीन बार जाएगा, डिवाइड तीन बार करेंगे, यानी कि एक सौ पच्चीस हो गया। फिर अगली बार आएगा तो चार बार, जब तक कि ये जीरो नहीं हो जाता। एक तरीका तो ये होता है। दूसरा तरीका क्या करें आप, आप एक यहाँ पे, ये तरीका तो ये हो गया जिसमें हम क्या कर रहे हैं, मैं आपको यहाँ पे समझा दूं पहले तो। एक तरीका तो ये है कि हम एन डिवाइड बाई फाइव कर रहे हैं plus n divide by five और उसके बाद डिवाइड बाई फाइव कर रहे हैं, प्लस एन जो एन बचेगा उसका भी डिवाइड बाई फाइव, ये कंटिन्यू करते जाएंगे। तो एक तरीका तो ये है। दूसरा तरीका क्या है, हम ऐसे करना चाहते हैं अगर n divide by five plus n sorry n divide by twenty five plus n divide by one twenty five, अगर ऐसा करना चाहते हैं तो क्या करेंगे, तो मैं यहाँ पे कोड में थोड़ा सा चेंज कर दूंगा। यहाँ पे मैं क्या कर लूँगा, इंटीजर जो नीचे वाली वैल्यू है, क्योंकि अब की बार वो नीचे वाली वैल्यू चेंज हो रही है, integer x equals to five से स्टार्ट कर लूँगा और यहाँ पे एक्स लगा दूंगा और यहाँ पे अब एन नहीं चेंज करूँगा, अभी एन चेंज कर रहा था, अब यहाँ पे क्या करूँगा एक्स चेंज करूँगा। तो यहाँ पे हो जाएगा एक्स इक्वल्स टू, सॉरी यहाँ पे हो जाएगा या x equals to n by n, sorry यहाँ पे हम क्या करेंगे एक्स इक्वल्स टू हो जाएगा X by x into five, हर बार पाँच का मल्टीप्लाई होता जाएगा। और यहाँ पे एन नहीं मल्टीप्लाई ऐड करेंगे हम, यहाँ पे ऐड करेंगे एन वाई डिवाइड बाई एक्स, ठीक है। यहाँ पे एन कैपिटल है तो यहाँ पे मैं कैपिटल कर देता हूँ। तो ये इसका मतलब क्या होगा, यहाँ पे हम क्या कर रहे हैं, हर बार ये एक्स है तो एक्स बराबर फाइव हो गया पहले, तो पहले हम क्या करेंगे एन बाई फाइव निकालेंगे, दूसरी बार में अगली बार में फाइव का मल्टीप्लाई कर देंगे तो x equal to x five है तो five into five twenty five. देखिए यहाँ पे यही हो रहा है, एक्स का पाँच में मल्टीप्लाई होगा तो अपने आप पच्चीस हो जाएगा, दूसरी बार में, तीसरी बार में एक सौ पच्चीस हो जाएगा। इस तरीके से प्रोग्राम आपको दो तरीके से बना सकते हैं, जैसे मैंने आपको बताया, चाहे आप इस तरीके से बनाएं जहाँ पे आप, सॉरी ये एक्स स्मॉल है यहाँ पे, तो आप चाहे तो इस तरीके से बना सकते हैं। ये अपने आप, चूँकि मैं टेक्स्ट में लिख रहा हूँ, ये अपने आप ऑटोमेटिकली हो जाता है कैपिटल। तो ये या तो आप इस तरह से बनाएं या फिर मैंने जैसे पहले बताया था, तो पहले मैंने जैसे बताया था वैसे आप देख लीजिए, तो आप चाहे ऐसे बनाएं, बात एक ही है। सॉरी यहाँ इसको मैं और अच्छे से अगर लिख दूँ तो एन डिवाइड बाई फाइव, तो और यहाँ पे प्लस एन, तो चाहे तो आप इस तरीके से बना, देखिए तीन लाइन का कोड है सिर्फ, लेकिन यहाँ पे लॉजिक आपको अगर समझ में आ गया तो आप इसको आसानी से कर पाएंगे। तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है जो कई बार आपको इंटरव्यू में देखने को मिलेगा। और चूंकि हिंदी में बहुत ही कम कंटेंट है DSA data structure and algorithm पे, इसलिए मैंने पर्टिकुलरली हिंदी में ये सीरीज शुरू की है प्लेसमेंट से रिलेटेड। तो आपको अगर एक्स्ट्रा कंटेंट चाहिए, आपको इंटरव्यू की टिप्स चाहिए, आपको रेफरल्स चाहिए, तो आप मेरे चैनल को ज्वाइन कर सकते हैं। प्लेसमेंट जो सीरीज है उसको आप ज्वाइन कर सकते हैं। आप ज्वाइन पे क्लिक करेंगे तो वहाँ पे आपको प्लेसमेंट ऑफर ज्वाइन करने का ऑप्शन आएगा। मंथली मिनिमम चार्ज है, उससे आप वहाँ पे मैं आपको आप कमेंट में जो भी क्वेश्चन पूछते हैं तो जो मेंबर्स होते हैं उनके रिस्पॉन्स मैं सबसे पहले देता हूँ। तो वहाँ पे आप मेंबरशिप ज्वाइन कर सकते हैं। सो आपकी इंटरव्यू की प्रिपरेशन पूरी तरह से तीन से चार महीने में यहाँ पे मैं कंप्लीट करवा दूंगा और आप तीन से चार महीने में जॉब के लिए एलिजिबल हो जाएंगे। इसके अलावा मैं रेफरल भी लगाऊंगा, रिज्यूमे बिल्डिंग भी बताऊंगा, बहुत सारी चीज़ें हैं जो मैं कंटेंट बताऊंगा। अगर आप ज्वाइन नहीं भी करते हैं तब भी मैं फ्री सारे वीडियोज़ अपलोड करूंगा, बट फ्री और उसमें क्या अंतर है, बस अंतर इतना सा है कि वहाँ पे आपके पर्सनल डाउट भी मैं क्लियर करूंगा, पर्सनल क्वेश्चन भी मैं आपके क्लियर करूंगा और आपको पर्सनल मटेरियल भी यहाँ पे अवेलेबल होगा। आपके कमेंट्स जो भी आपको डाउट हो रहा है उनके उनसे रिलेटेड वीडियो तुरंत बना के आपको वीडियो के थ्रू एक्सप्लेन करूंगा। तो वहाँ पे आपको एक्स्ट्रा बेनिफिट मिल जाता है और बहुत ज़्यादा चार्ज भी नहीं है वहाँ पे। तो आप जो मेंबरशिप है उसको ज्वाइन कर सकते हैं, अदरवाइज आप फ्री वीडियोज़ के थ्रू भी अपनी तैयारी कर सकते हैं। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पे। अगर आपने को वीडियो पसंद आता है इसको लाइक कर दीजिए, कोई सुझाव है तो आप कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं। अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो उसको सब्सक्राइब कर दीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पे। Thank you for watching.